जुग जुग अटल लोग पर लोग दिराखे जवर्शतर तख़दे मालक तंतन साहिब सिरी गुरू ग्रन साहिब सचे पाच्षाजी दिपावन पवितर हजूरी अंदर जुडबैठी गुरू रूप खाल्सा सासंगा जे सब दो पहला सिरी गुरू गोबिन सेंग पाच्षाजी वल्ल बक्षी फते परवान करो वाहे गुरू जी का खाल्सा वाहे गुरू जी की फते दीन दुनिया देवाली तंतन साहिब सिरी गुरू नानक पाच्षाजी दा परकाश पुर्ब सुमुचा नानक नाम लेवा सिख जगत मना रहे हैं और इस पुर्बदियां आप सारियां संगतानों बहुत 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 आज दा देन जदो संसार पदर ते सिरी गुरु नानिक देव जी पात्षादा सड़े पंसो सला परकाश पर्भ बड़ी शर्दा प्यार ते सतकार देनल मनाया जा रहे है। आज दी पर्भ साड़े पंसो सला परकाश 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 आनिक देव जी ने सब समया तो अगे जाके जैस रबी बानी दी सरजना की ती जैस नू पाई मरदाने जी दी रबाब ने गाया उस दा मीरी पीरी तेज हर सिख दे मानमास्तक वेच आज किमें उतरे ये बानी साधी तर्जे जिंदगी दा हिसा किमें बने अजो के आज दे हलात की हन और एदा बदल की हो सकता है दूजा इस दी लोड क्यों है ते तीजा बदल दी सेद की ओवे पवेक बारे सेद लैन लई पहला अजो के संसारवाल नजर मारिये ता आज सारी मनुखता अनेका किसम दे मारू हलाता नाल जूज रही है जैस वेच जीवन द विगास दी था बेनाशनल पर पूरूंदा जा रहे है एसलई कोजर्ट दा विगर्दा संतुलन होमेवादी निजाम वपारक जंगां पदार्थ वादी पसारा सब्याचारां दा दमन विशव आर्थक मंदी आलमी परमानू जंग वर्गे वड़े वड़े प्रशन मानवत कारण ये वर्तारा भ्यक्तियां समुहां संपरदामा जथे बंदियां अते करो कोमा दा प्रमुखल अच्छन बाण चुके आए एस वाही आलमी पदर ते वापर रही उथल पुथल अते हफडा दफडी दा मूल कारण है समें दा व्यांग देखो सास संगा जी सिरी साथ्षा ने ए आख के कीता काल काती राजे का साही तर्म पंख कर उडरेया कूड अमावस सच चंदरमा दीसा नाहीं कह चड़िया पिशलियां दो सदियां दुरान संसार पदर दियां शक्तियां दा उथान होया है जिनना ने मनुखता दे सर्वपकी विक्यास अते कल्यान दे नरहेट राजकरन दा दावा पेश कीता पर जानम जात, रंग नसल, लिंग, बोली, सब्याचार अते विचारता रादे अदा आरुते कीते गए जोलम इस गल्दी गवाई है के ए राज सर्वपत दे पले तो कोहां दूर हना सिरी गुरू गरंद साहब अंदर, सिरी गुरू नानिक देवजी दे कई रूपां दे रूहानियाद दिया डूंगिया रमजाँ, अपनी बोली दी आहमियत, कोदर्त दा संकलप, समाजक बराबरी, विद्या, इस्तरी दी महांता, केर्ट सब्याचार, जाद पात दा मकंब सिरी गुरू नानिक देव जी ने रौशनी पाई है, जिनना बारे संसार पर दे विद्वाना ने, इस महां गुरू पाथशा दी शक्सियत, अते इतिहास विच ओना दे रूल, अते महांता नो पहन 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 न नजर ये तो वेखिया, ते सलाया है, अज समय दी लोड नो म मुची मानवता लईवी, किसे ने किसे रूप वेच चनवती बान रहे हाना, करत सब्याचारतों मू मोड रहे, खास कर पंजाबियानों ए जरूर सोचना चाहिद है, कि गुरू नानिक पाथशा वल्लोसानों बक्षिया गया एक वड़ा खजाना है, कौमा आते मुलकां दी सरजना वेच, उस्ते खेडे वेच, करत दा बहुत वड़ा हिस्सा है, साच पुछियो, ता अकाल पुर्ख खुद आप करती है, जसने ब्रहमाण दी सरजना कीती है, गुरू सहबान ने आप करत कीती, पगती प्रमप्रांदे कई रह बर भी एस मारग दे होते चले, सिरी ग गुरू जी ने काल खाए के छोहत्तों दे दा उपदेश देता है, सिक फल्सफे आते सिक काम अंदर करतनों रुहानी बरदान हासल है, सवाल है के इकी मी सदी ते टेकनोलोजी वेच पेश करत दे नमे रूपान वसी किमे समझना है, किमे परखना ते किस तरह अपनावना है ये साड़े ली वड़ियां चनवतिया हान, दूजा बहुत ही है मगालग, जो साड़े चेतियां वेच ता है, साड़ियां यादा वेच जयोंदी जाग दी है, असी सोण भी लेने हैं, पर मन दे नहीं, खालसा जी, गुरू नानक साहब जी ने उना समय वेच ए पवित्तर अलान नामा जारी कीता, जड़ा एक तरांदी चतावनी भी है, के नीचा अंदर नीच जात, नीची हूँ आत नीच, नानक तिन कैसांग साथ, बड़े आस्यों के अरीज, आज दे देहाडे हुते की खालसा जी वचारनी करना चाहिए दा पानू, सिरीगुरू नानिक जड़े देहाड आरुते, चली आरी बराबरी वाली प्रमप्रा ब्रुद, सिरीगुरू नानिक देव जी ने गुरुआं, पीरां, फकीरां, अते सूर्बुर जोद्यानु जानम देन वाली औरते सतकार, ते सनमान, अते बराबरी लई, सो क्यों मंदा आखी है, जित जम्म है, राजान कहके आवाज उठाई, पला दसो, उस आवाज दी असी कितों तक पहरेदार बन सकेयां, असी इस उदेश ली अपनी कौम दी अद्दो वसो, अद्दी वसो पाव, इस तरी जाती नू किन्ना सनमान दता है, गुरू रूप खालसा जी, अगली बोदी महतापूर बोली दी साड़ी, जिंदगी नू पर पूर खेड़े वेच लेवन दी की महतापूरी है, इस बारे स्री गुरू नानिक देव जी दा परमान समझना बाउट जुरूरी है, करकर मिया, सबना जीया, बोली अवर तुमारी, जेतु मीर महिपत साहब, कुदर्द काउन हमारी, चारे कुंट सलाम करहेंगे, करकर सिफत तमारी, हुर समा आगिया है, कि समुच्चा पाई पंजाबी पाई चारा, इस अवेसले पनदा त्याग करे, अते अपने अपने कारनू पंजाबी पाशादी टक साल बनाए, प्यारे खालसा जी, एक होर एम बिशेवल मैं आप जी त्यान जरौना जरूरी समझदा है, जैस वेच सेख दानशवरां, सेख राजनी तक वेदवाना ने बहुत काट दिल्चस्पी दखाई है, ओ ए है कि एस संसार दा मजाज की है, उनना वकरे वकरे राहां दी पशान किती किमे किती जाए, जिनना राहां होते लोग अपने अ सवाल ही जान दी है, ओदरी तुरे जा रहे हैं, आज चेतन अते दर्दमंद हलकियाने एस सवाल दा जवाव लबने कि साड़ी कौमी तक दीर दे फैसले किसे होर दे आथ दे वेच किमे चले गए, कि साड़ी कोल सिदान तक राजनी तक दस्तावेज है, जिसनु खालसा पं दे नमें पुंगर दे आगुआं, अते वशेश करके वदेशां वच वच दे दानशवरां, युनुवस्टियां वच राजनीती, तारम, साहित, फिलास्वी, समाज, वग्यान, अते सब्याचार आद विश्यां वच उच पड़ायां कर रहें, सोहिर्द सेख वद्यार्थ यहां दी जिम्मेवारी बन दी है, कि ओ गुरु नानिक सहब दी बानी दी रोशनी वच मजूदा हलातां दा गंभीर चंतन करन, अते खालसा पांथ दे निती शास्तर दो एक वशाल कैन्वस दे पेश करन दी जिम्मेवारी लैन, मैंनू पूरा जकीन है, कि ओ अपने वचा गुरु नानिक सहब ने सथापत कीता है, कि रोहानियत दे खलानू, रोहानियत दे नाली परिया जा सकता है, कोई होर ग्यान वग्यान इसनों नहीं पर सकता, मुकत नहीं बिद्या वग्यान एक गुरुबानी दाओ पदेश है, खालसा जी जिस संसार वेच अज असी ते तुसी विचर रहे हैं, उस विच विचारां ते वादां दे कई द्रियाब अग रहे हैं, मोटे ता और ते देखनें के पुंजी वाद ते समाजवाद ने जो हलात पैदा कीते हैं, उनना दी दिशा अते अमल मानववादी हन या नहीं हन, जे बदलना है ते उस दी सेद की होई, असी इस गुंजलदार हकीकत देवी सनमक होनें, जे आज सपन प्रबता संपन मुलक विनाश वाल जा विच काइम कीतियां कदरां कीमतां अते समाजवाद नो भी ते आनवेच रखना चाहिदा है, इस दो अलावा संसार विच चल रही हैं, बैसा दा पदर भी साधी जानकारी ची शामल होना चाहिदा है, इनना बैसा विच सिख विदवाना दी सरगारम पूमका होनी चाहिदी है, ताजो गुरू नानिक साहिब दे साचदा रोल ताकत ते प्रभाव विशव पदरी बैसना दी अगवाई कर सके, सिख विदवता दा एक रूप एक अजेह निजाम दी सरजना करन दी इच्छा रख दा है, जिसनू विश्मादी विश्व आडर दा ना दिता गया है, ज सिरी गुरू हर गोबिन साहब जी ने सेख पंथ नो मजलूम दी रखेया, ते जरवाने दी पक्यादा बिर्द बक्षिश कीता, जिसनू पाड़ देया, सिरी अकाल तक साहब दी सरप्रस्ती विच खाल सा पंथ ने सबे संजी वाल सदाएन, तो किसन दिस साह बारा जीओ द पवित्तर निजमा दे होते अधारत, एक अजेहा समाजक ते राजनी तेक परबंद सिर्जनाएं, जस्तो सब कौमा पाई चारे ते देश अगवाई हासल करन, अखीर वेच मैं मोड, एक वार गुरू पात्षा दे साढ़े 500 साला परकाश पुरबदी बदाई देंदा, ना पुरू हर गोबिन साहिब जी दे सिर्जे सिर्याकाल तकह साहिब दी ठंडी मिटी चाहिए, आते मुजूदा हलात दी रोशनी वेच पर वेखदियां सबावनामा दी तलाश करिये, मैंनो इस सबंद वेच तो हाड़े कीमती सुजावादी जड़ी है और ओडीक रहेगी, अमीद सी के पारnah सरकार साथे पंस साला परकाश पुरूब दे मौके दे होते हैं लंबे समय तो जेला दे वेच बंद रहा करेगी, पर अज़े तक रहाई नहीं होई, अज खाल सा पंध मांग कर दे हैं के वरह've साथे पंस साला परकाश पुरूब मनाया जा रहे हैं, इन बंदियां दी त्रंत जड़ी है और रहाई होनी चाहिए दी है आखर दे वेच मैं फेर एस मंच्टों जटे याब सारीयां सिक संक्तानदा तनवाद करदें ओथे मैं आये होई संत महापुर्शानदा तनवाद करदें मैं तानवाद करदें उन्ना समुहु संस्थामा, संता महापुर्शान दा जिन्नाने सुल्टान पर लो दीदी पावं तर्थी दे उते वड़े वड़े लंगर लाए मैं उन दा तानवाद करदें जिन्नाने जोडेां दी सिवा किती मैोना दा तानवाद कर दें, जिनना ने जाल्दी सिवा की ती, शिरोमनी गुर्द्वारा प्रबंद कमेटी दा तानवाद, जिननने वड़े प्रबंद करके गुश् своим गमर्मत समागम उलिके ने, और अन्त दे विच में पंजाब सरकारब दा भी तानवाद कर दें, जिननने संगतां वास्ते टेंट सिटी ते फ्री बस्सांदा प्रबंद कीता ते होर इंतजाम कीते सारे अंदाई बहुत-बहुत आनवाद वह गुझी का खल सावा यह गुरुझी की फटिछ भाते बले इसो निहाल स्त स्रियाकाल ते देलतो तानवाद सत्कार योग सिंघ साब ग्यानी हरपिर सिंघ जी जङदे दर सिरीकाल तक साब जणाने शिताब दी संदेश सद्गुरु सिर्गुरु नानक दे महाराजी दे किर्थ करो नाम जपो वन्डशको दे दार्थ तो आडेनल संजा किता है उनना दाता है देल तो तनवाद और जिए अजिदे मैं सतकार सते बेंती करांगा बहुती सतकार्थ रागि जिधा सच खिनलि घरमंतर साभ जिधे हज outta रागि जीध डाक्टर रूप संग जी ओ शुरू करनगे सिटेज दे पहुंचे ने बहुती सतकार योग सरदार परकाश संग जी बादल जिनाने बड़ा लंबा समा पंजाब दी सेवा किती है ओ आये ने साड़े एस शिताब दी समागमा दे समुच्चे परबांदों लिकन वाले शरोमनी अज नेपरे चाड़न दा समा ओवी आये ने जिवाया नू बहुत सारे संत माबुर्ख जिनान दा सतकार मान एक वजे जो सनमान समारोव जिनान दा सिंग साब ते प्रदान शिरों भी गुरतो रहा प्रबंद कमेटी ने सनमान करना है ओ सारे वड़ी गिंती वज टेज ते मनावाले बाबा पंदर संग जी पट्याला बाबा दिल जी संग जी अते होर बहुत सारे मापुर्ख स्टेज ते बराजमान ने सारे अंदा इताय देलतों तन वाद मैं बड़े सतकार नाल सदा देवांगा सतकार त पंथ दे महान रागी पाई राय संग जी हजोरी रागी साचखन सिरी हर मंदर साब ओ गुर्बानी की तन करनगे ओ ना तो बाद अगला प्रोग्राम डाक्टर रूप संग जी मुक्स का तरशिरोनी गुर्दरा प्रबंद कमेटी शिताब दी स्टेज तो चलोनगे जी उल्ला चुकादी खेमा व पाई करुजी की पते परमस्तकार जो गुरू खालसा जी बहुत प्यारिया शिक्सियता बंडाल्च पॉंचियां कौम दिया महान तार्मिक शिक्सियता महापुरक संत जन कौम दी लंबी समा कर दे आ रहे साड़े सत्कार को जो सदा प्रकास से जी बादल साबका मुक्ष मत्री पंजाब बाकी सारी सिक्संगत फते अर्जा वाहिगुर जी का खालसा वाहिगुर जी की फते सासगर जी सरफ पांच सात मेंट वेची राष्ट्र पती जी तो आड़े विच पहुंच रहे हैं मत्था टेक के सरफ दास मेंट वास्ते होते गए हैं मैं सारे महापुर्खा नू सारी संगतुल ब्यंती कराँगी कि देशती एक बड़ी शिक्सियत तो हनु सितकार देन वास्ते आ रही है गुरु सार्ण नत्रबस्त को वन वास्ते किरपा करके सर्फ 10-15 मिन्टी चोत वाड़ी को पहुंच जानी है